हलो फ्रेंस नमस्कार स्वागत है आपका कुस्वाप प्रपर्टी जाएक श्रसेंट परपरगज में मैं आपका दोस्त सनत कुमार आज आपको दिखाने जा रहा हूं एक तीम बेड्रूम तीम ट्वालेट का इस्पेसियस फ्लेट जोकि आसिरवाद अपार्टमेंट के अंद जोर्टमेंट के अंदर इंट्री करते हैं इंट्री करते ही लाधीड के बाद हम रॉडिक में आजाते हैं और बालकनी कि इस फ्लेट का जो कवर्लिंग एरिया है वह 139 अस्पार मेंटर है जो की काफी बड़ा फ्लेट हो गया है ₹प날 चliaना बहुत अचहली हिस से लेके लगभग धाई से तीर घंटे की धोप यहां पर प्रॉपर होती है बालकनी सुसाइटी फ्लैट के जो सिंटर पार्क है उसको फेस करते है इस सुसाइटी के अंदर जो मेंटिनेंस चार्जेस हैं वो 1750 रुपए है यह हमारा ड्राइंग रूम हो गया है हाइट काफी अच्छी है वेलिडिंग के अंदर की जो हाइट है वो काफी अच्छी है जो एश्टेयर उपर की तरफ जा रही है क्योंकि यह डूपलेक्स फ्लैट है तो उसके नीचे का जो एरिया है सेडी के उसको भी एज ए स्टोर किचन इस तरीके से यह एक तीन ट्वाइलेट का डूपलेक्स फ्लैट है जिसका एरिया है 149 स्कार मिटर कवर्ड प्लिंथ रधा मेंटीन्स इस सुसाइटी में 1750 रुपए है किचन को आपको देखके आईडिया लगी गया होगा काफी एस्पेस्यस है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक करना न भूलें यह भी हम सिक्स फ्लोर पर हैं ड्राइंग और डाइनिंग के बाद किचन के बाद बेड्रूम बेड्रूम के साथ में कॉमन ट्वालेट बाथ्रूम यह ग्राउं यह सिक्स फ्लोर का नीचे के जो फ्लोर है उसके अंदर का यह ट्वालेट बाद रूम है और यह पहला पहला बेड्रूम हो गया इसके अंदर इंबेल्ट अलमीरा सामने की तरफ खिड़की नीचे से उपर तक पूरी खुलती है क्योंकि इस फ्लेट के अंदर लाइट नहीं जल लही है तो इस वज़े से हो सकता थोड़ा सा जो है डार के देखें इसकी वी जो लोकेशन है काफी अच्छी है इस तरीके से जो सिख फ्लोर पे अपने यको ड्राइंग औन डाइनिंग किचन बेडरूम बाल करी एक श्टोरugs जो जीने के नीचे पी placing का है तरीके से और हम अप्छलते हैं साथ फ्लोर पे यह एकए फ्लेट है शिक्स हैुन स तरफ से जो इसका प्राइज रखा गया है वह एक पॉर पच्पल लाख रुपए रखा गया है जो कि बिल्कूल सही रेट है जेश्ट थोड़े दिन पहले एक फ्लैट हमने डाला हुआ था जो कि आसेबाद अपाटमेंट के अंदर ही चार बेडरूम तीन ट्वालेट का था यह सेम लेडर का फ्लैट है बस जो सामनी आपने छट देखी है इस छट के जिगा पर उस वाले फ्लैट में एक बेडरूम है और उसका जो एरिया था वह 150 स्कार मेटर था इसका जो फ्लैट का एरिया है 149 मेटर है साथ में जो छट मिलती है वह अलग है बट वह आपके यह सेकंड वेडरूम सेकंड वेडरूम के साथ अटाइश ट्राइड वात रूम आसिर्वाद अपाट्मेन नरवाना अपाट्मेन के सामने मदर विहार के बिलकुल पास की सुसाइटी है तो नियर भाई वह सारी फैसलिटीस है जो अपने को चाहिए स्वापिंग कॉंप्लेक्स, मैट्रो, बस सर्विसेज, होस्पिटल, बैंक्स, स्कूल, सारी वाकिंग डिस्टिंस में हैं, यह तीसरा बेट्रूम, तीसरा बेट्रूम का साइज है, वो दस भाई, पंदरा के आसपास है, इनवल्ट अलमीरा, राइट हैंड पर आप खिरकी देख रहे हैं, वन्टे लेशन के लिए काफी अच्छी जगह है, फ्लाइट की जो लोकेशन है, काफी अच्छी है, और यह तीसरे बेट्रूम के साथ, तीसरा ट्वाइलेट कम बाथ रूम, आईपे एक शंसन पटपर गंजबंज, इस तरीके से अभी तक आप ने देखा है, ट्राइंग अन्ड डैनिंग, तीन बेट्रूम, तीन ट्वाइलेट, किचन, इस्टोर रूम, बालकनी, और यह हम उस एरिये पर आगे हैं, जिस एरिये की हम बात कर रहे थे कि यह इस फ्लाइट की सबसे सांदार गए, यह हो गया आपका टेरिस, इसे आप टेरिस गार्डन भी कह सकते हैं, बालकनी भी कह सकते हैं, पेंट हाउस भी कह सकते हैं, आप अपने अक्टरिंग इसको यूज कर सकते हैं, यहां से जो व्यूव अपने में हमने नंबर दे दिये हैं स्क्रीन पर भी नंबर डिस्प्रेय हो रहे हैं आप हमें कॉल कर सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्स पार वाचिंग